सिक्किम में बादल फटने से आई बाढ़ से तबाही मची हुई है, जिसमें अब तक सेना के चार जवान सहित 22 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि अभी भी सेना के कई जवानों सहित सैकड़ों लोग लापता हैं। दरअसल गुरुवार देर रात को सिक्किम के सिंगतम में बादल फटने से तिस्ता नदी में अचानक बाढ़ आ गई थी, जिसमें तिस्ता नदी के किनारे बना आर्मी कैंप भी बह गया था, जिसमें सेना के तेईस जवान मौजूद थे। इसके साथ ही तिस्ता नदी का पानी 20 मीटर तक बढ़ चुका था, जिससे काफी नुकसान हुआ। अचानक आई इस बाढ़ में एक हजार से ज्यादा पर्यटक भी फंसे हुए हैं। फिलहाल सिक्किम में रेस्क्यू ऑपरेशन करके फंसे हुए लोगों को निकाला जा रहा है। वहीं अचानक आई इस बाढ़ में कई लोगों के आशियाने नदी में समा चुके हैं, कई लोग बेघर हो चुके हैं। एसडीआरएफ और एनडीआरएफ कर्मी लगातार रेस्क्यू कर लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचा रही है। अब तक पैंतीस सौ से ज्यादा लोगों को राहत कैंप में पहुंचाया जा चुका है। इसके साथ ही पीड़ित परिवारों को हर संभव मदद देने की कोशिश की जा रही है। केंद्र सरकार हर पल राज्य सरकार से संपर्क में है। सिक्किम के सीएम प्रेम सिंह का कहना है कि बाढ़ के कारण उत्तरी सिक्किम से संपर्क टूट चुका है। साथ ही उन्होंने कहा कि चुंगथांग डैम का काम सही तरीके से न होने की वजह से ये आपदा आई है। वहीं बाढ़ के कारण सिक्किम का देश के बाकी हिस्सों से संपर्क भी टूट गया है। अब तक इस आपदा में चौदह पुल सहित राष्ट्रीय राजमार्ग के कुछ हिस्से पूरी तरह से नदी में बह गए हैं। उत्तर सिक्किम के प्रभावित जिलों में अट्ठाईस अक्टूबर तक सभी स्कूलों को बंद कर दिया गया है। फिलहाल मौसम विभाग ने सिक्किम में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। साथ ही कई जगहों पर भारी बारिश की चेतावनी भी दी है।